दोस्तों, इस वीडियो के आखिर में एक बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो आप लोगों को दिखाने वाला हूं, जिसे देखकर आप लोगों का मूड फ्रेश हो जाएगा। आप में से उन भाइयों को ये वीडियो ज़रूर देखनी चाहिए जिनके पेरेंट आपकी शादी करवाने के लिए तैयार नहीं हैं, तो हो सकता है कि इस ट्रिक को यूज़ करने के बाद में आपका भी काम निकल जाए। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं aslam alam और आप देख रहे हैं Gulf Xpert. दोस्तों, आप लोगों ने टाइटल और थंबनेल में बिल्कुल सही देखा कि अब ऐसे लोगों की एंट्री UAE में बंद हो जाएगी। इसके बारे में डिटेल से बताने से पहले बताता चलूं कि इस वीडियो में गल्फ कंट्रीज़ के बारे में कुछ इंटरेस्टिंग अपडेट आप लोगों के साथ में शेयर करने वाले हैं, तो वीडियो के साथ में आखिर तक बने रहें। अगर हो सके तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। इस वीडियो को आगे शेयर करने वालों को एडवांस में thank you बोल देता हूं। तो चलिए आज का असल टॉपिक हम शुरू करते हैं। अगर आपके पासपोर्ट में भी सिर्फ एक नाम है यानी सिंगल नेम है, तो अब ऐसे लोग होशियार हो जाए, एक नाम के साथ में दुबई नहीं जा सकते हैं। अगर इस चीज़ को अभी तक आप लोग नहीं समझ पाए हैं तो मैं डिटेल से समझा देता हूं। आपके पासपोर्ट का फर्स्ट पेज जहां पर आपका पासपोर्ट नंबर होता है, पासपोर्ट का इशू डेट और एक्सपायरी डेट, इसी के साथ साथ आपका बर्थ डेट, वहीं पर आपको नाम का भी ऑप्शन मिल जाएगा, गिवन नेम और सर नेम। गिवन नेम आपका असली नाम हो गया, जबकि सर नेम में आपका दूसरा नाम होता है, जैसे आपका फैमिली का नाम या आपका फादर का नाम। सर नेम इतना ज़रूरी नहीं है, गिवन नेम में ही अगर आपका दो नाम लिखा हुआ है तो आपको सर नेम की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, इसी से काम चल जाएगा। जैसे कि मेरा नाम aslam alam है तो इसमें सर नेम नहीं लगा हुआ है, तो aslam alam जो कि गिवन नेम है तो इसी से काम चल जाएगा। अगर आप इस न्यूज़ का रेफरेंस ढूंढना चाहते हैं तो आप गूगल में जाकर के सर्च कर सकते हैं, entry in UAE with single name passport. इसके बाद आप एंटर करें, आपको रिजल्ट मिल जाएगा। अगरचे ये अपडेट पाकिस्तानी फ्लाइट की तरफ से दिया गया है, लेकिन दुबई में रूल लगने का मतलब ये हुआ कि ये रूल सबके लिए लागू होगा। और यही सेम रूल कतर वालों के लिए भी है। कतरी वीज़ा इशू कराने के लिए भी दो नाम चाहिए। यहाँ पर मैं आप लोगों की जानकारी के लिए बता दूं कि अगर किसी भाई का पासपोर्ट में सिर्फ एक नाम लिखा हुआ है, अगर वो कतर का वीज़ा निकलवाना चाहता है तो लास्ट पेज में अपने फादर का नाम डाल करके इस तरह दो नाम बनवा सकता है और उसका वीज़ा इशू हो जाएगा। आप में से जो लोग कुवैती बलदिया में लीगल एडवाइज़र के तौर पर काम करते हैं, ऐसे लोगों के लिए एक बुरी खबर है। लीगल एडवाइज़र का जॉब बाहर के लोगों से वापस ले लिया जाएगा और कुवैत के लोगों को दिया जाएगा। कहा जा रहा है कि एक साल के अंदर अंदर ये सारा प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा। सऊदी अरब में ट्रैफिक की तरफ से कहा गया है कि बहती हुई जगहों पर गाड़ी चलाने से दस हज़ार रियाल का फ़ाइन दिया जाएगा।
जैसा कि यहाँ आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, यहाँ पर दो गाड़ी ऐसी जगहों से गुजर रही है जहाँ पर सैलाब आया हुआ है। तो ऐसी जगहों पर जानबूझ करके मज़े लेने के लिए गाड़ी चलाने से दस हज़ार रियाल का फाइन भरना होगा। सऊदी अरब में ऑनलाइन भीख मांगने पर, चंदा मांगने पर, कलेक्शन लेने पर या फंडिंग लेने पर पचास हज़ार रियाल का जुर्माना दिया जाएगा या ये कि छः महीने की जेल होगी। सोशल मीडिया के ज़रिए सऊदी अरब में चंदा इकट्ठा करना ये एक बड़ा जुर्म समझा जाता है। पकड़े जाने पर पचास हज़ार रियाल फाइन या ये कि छः महीना के लिए जेल होगी। आप देख सकते हैं ये एक सऊदी फ़ैन है जो कि वर्ल्ड कप के मैचेस को देखने के लिए कतर आया हुआ है। जब ये बंदा मीडिया के सामने आया तो आम लोगों से रिक्वेस्ट करने लगा कि आप लोग दुआ करें कि मेरी माँ तैयार हो जाए मेरी शादी कराने पर। सोशल मीडिया पर यह वीडियो बहुत ही ज़्यादा वायरल हो गई है। उम्मीद करते हैं कि ये मैसेज उनकी माँ तक पहुँच जाए और इस भाई की मुराद पूरी हो जाए। तो दोस्तों, यही थी आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ ज़रूर पसंद आई होगी। इस वीडियो को लाइक करके आगे शेयर करना मत भूलें। वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया।